देश में इस वक्त धर्म संसद पर राजनीति गर्म है। हरिद्वार और रायपुर की धर्म संसद में जिस तरह के भाषण और बयान दिए गए, उस पर अब नागरिक समाज परेशान नजर आ रहा है। धर्म के नाम पर फैलाई जाने वाली नफरत के खिलाफ पांच पूर्व सेना प्रमुखों ने राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के नाम खुला खत लिखा है। क्या कहा गया है खत में, आइए देखते हैं।
हरिद्वार और रायपुर में पिछले दिनों आयोजित हुई धर्म संसदों के अल्पसंख्यकों के खिलाफ खूब जहर उगला गया। महात्मा गांधी को भी अपशब्द कहे गए। रायपुर पुलिस ने इस पर आरोपी को गिरफ्तार भी किया है, जिस पर राजनीति भी शुरू हो गई है। इस बीच सेना के पांच पूर्व प्रमुखों समेत कई जाने माने नागरिकों ने इस नफरत के खिलाफ राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी है। पत्र में उत्तराखंड के हरिद्वार, दिल्ली व अन्य जगहों पर ऐसे कार्यक्रमों का उल्लेख करते हुए आगाह किया गया है कि ईसाई, दलित और सिख जैसे अन्य अल्पसंख्यकों को निशाना बनाया जा रहा है। राष्ट्रपति Ram Nath Kovind और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को संबोधित इस खुले खत में कहा गया है कि हिंसा के लिए इस तरह के आह्वान आंतरिक रूप से अशांति पैदा कर सकते हैं और बाहरी दुश्मन ताकतों को मजबूत कर सकते हैं। खत में कहा गया है, हम नफरत के सार्वजनिक प्रदर्शन के साथ साथ हिंसा के लिए इस तरह के उकसावे की अनुमति नहीं दे सकते हैं। ये न केवल आंतरिक सुरक्षा के लिए गंभीर मुद्दा है, बल्कि हमारे राष्ट्र के सामाजिक ताने बाने को भी खंडित कर सकते हैं। एक वक्ता ने सेना और पुलिस को हथियार उठाने और सफाई अभियान में भाग लेने का आह्वान किया। ये सेना को हमारे अपने नागरिकों के नरसंहार के लिए कहने के बराबर है और ये निंदनीय और अस्वीकार्य है। इसमें सरकार और न्यायपालिका से उच्च स्तर पर कार्रवाई करने को कहा गया है। खुला खत लिखने वालों में पूर्व नौसेना प्रमुख एडमिरल लक्ष्मी नारायण रामदास, एडमिरल अरुण प्रकाश व एडमिरल आर के धवन, पूर्व सेना प्रमुख air chief marshal S P Tyagi और कई सेना के पूर्व वरिष्ठ अधिकारी, पूर्व आईपीएस अधिकारी जूलियो रिवेरो, राजमोहन गांधी, नजीब जंग, अरुणा रॉय, कई पूर्व वरिष्ठ अधिकारी, लेखक, कार्यकर्ता, शोधकर्ता आदि शामिल हैं। हरिद्वार धर्म संसद को लेकर दुनिया भर में भी तीखी प्रतिक्रिया हुई है। अमेरिका की पूर्व tennis star Martina Navratilova, Byline Times के पत्रकार सीजे बालमन, पाकिस्तान के पत्रकार हामिद मीर सहित कई नामचीन लोगों ने इसकी निंदा की है। अभी कुछ दिन पहले ही हरिद्वार धर्म संसद में मुसलमानों के खिलाफ की गई नफरती बयानबाजी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील आगे आए हैं। छिहत्तर ऐसे वकीलों ने सीजेआई एनवी रमन को चिट्ठी लिखी थी और उनसे धर्म संसद और दिल्ली में भी आयोजित हुए ऐसे ही कार्यक्रम का संज्ञान लेने को कहा। ये चिट्ठी दुष्यंत दवे, प्रशांत भूषण, वृंदा ग्रोवर, सलमान खुर्शीद, पटना उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश अंजना प्रकाश सहित कई नामी वकीलों ने लिखी है। सरकार के पास नफरत के माहौल के खिलाफ शिकायतें तो पहुंच रही हैं, तो देखना होगा कि सरकार इन पर रोक कैसे लगाएगी। db live ki report.